इस वक्त भारत के हर एक नागरिक के पास उसका दो आधार कार्ड है। जी हाँ दोस्तों, एक आधार कार्ड जो उसने 2013 में बनवाया था और एक और आधार कार्ड जो कि अब update होकर 2018 से ही लोगों के घर घर में अपनी पहचान बनाए हुआ है। पर क्या आपको पता है कि इस आधार कार्ड को एक बार फिर से बंद कर दिया जाएगा? जी हाँ दोस्तों, इस आधार कार्ड को एक बार फिर से update किया जाएगा, जिसके अंतर्गत अब मोदी सरकार द्वारा नए नए कानून भी लागू किए जा रहे हैं। जिस तरीके से हमारे मोबाइल फ़ोन में एक ऐसा डिवाइस होता है जिसके माध्यम से आपका डिवाइस कहाँ है और किस हाल में है, इसका लोकेशन निकाला जा सकता है, उसी तरीके से अब आधार कार्ड के द्वारा भी आपका लोकेशन निश्चित तौर पर पता लगाया जा सकेगा। इस तरीके का कोई आधार कार्ड अब भारतीय सरकार द्वारा नया बनाने की घोषणा की जा रही है। बताया जा रहा है कि इस आधार कार्ड को पूरी तरीके से बना लिया गया है और अब इस आधार कार्ड को 2022 के अप्रैल या मार्च महीने से शुरू भी कर दिया जाएगा। इस आधार कार्ड की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे कहीं भी लेकर जा सकते हैं और इस आधार कार्ड की साइज़ सामान्य आधार कार्ड से काफ़ी छोटी होगी और साथ ही आपको जानकारी होगी कि इसमें कुछ ऐसे मेमोरीज भी फिट कराई जाएंगी जिसके माध्यम से आप किस हाल में है, कहाँ है, आपका लोकेशन आसानी से ट्रैक भी किया जा सकेगा। ऐसे में देश भर में होने वाले क्राइम और साथ ही अन्य कई बड़ी साजिशों से छुटकारा पाया जा सकता है, ऐसे भारत सरकार का मानना है। दोस्तों, कहा जा रहा है कि इस आधार कार्ड के माध्यम से आप अपने बैंक अकाउंट से भी डायरेक्ट पैसा निकाल सकते हैं। इस आधार कार्ड को debit, credit, Aadhaar card, PAN card सब कुछ मिलाकर एक ऐसा कार्ड बनाया जाएगा जिसको एक नया नाम देने की घोषणा भी की जा रही है। दोस्तों, आने वाले वक्त में आधार कार्ड को लेकर क्या कुछ आपकी योजनाएं हैं, कमेंट के जरिए अपनी योजनाएं कमेंट में शेयर कीजिए। साथ ही आप इस वीडियो को किस राज्य से देख रहे हैं, अपने राज्य का नाम कमेंट में मेंशन ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपके राज्य से जुड़ी हर बड़ी update आप तक पहुंचाई जा सके। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।